नमस्कार आप सभी का मेरे इस चैनल रोचक कताय में पुना स्वागत है आज मैं आपको सिहासन 32 की एक और रोचक कहानी जादूई गुटि का बताने जा रहा हूँ तो देर नहीं करते सुरू करते हैं आज की कहानी एक दिन फिर राजा भोज सिहासन पर बैठने गए पूछा कैसे थे राजा विक्रम पुतली ने बात सुरू की एक बार आधी रात को राजा विक्रम वेश बदल कर नगर चरिया देखने के लिए निकले वहाँ उन्होंने देखा की मंत्री के घर से 16 वर्ष की एक कन्या निकली और जल्दी जल्दी चलने लगी राजा ने सोचा इतनी रात को यह कन्या कहा जा रही होगी राजा विक्रम अद्रिश्य होने की विद्या जानते थे वे अद्रिश्य होकर मंत्री की पुत्री के पीछे पीछे चलने लगे मंत्री की पुत्री नगर सेट के घर के पास आई नगर सेट के घर का दरवाजा खुला दरवाजे में सेट का पुत्र दिखाई दिया मंत्री की पुत्री बोली वादे के अनुसार में आ गई नगर सेट के पुत्र ने कहा तुम्हारे प्यार की परिक्षा हो गई अब तुम अपने घर लोट जाओ मंत्री की पुत्री बोली सवेरे लोट जाओंगी इस समय तो मैं यही रहूंगी नगर सेथ की पुत्री ने कहा विवाह के पहले इस तरह रात में मेरे घर पर रहना ठीक नहीं है कहीं राजा को मालूम हो गया तो हमें फांसी पर चढ़ा देंगे मंत्री की पुत्री ने गरदन उची उठाते हुए कहा मैं राजा की जरा भी परवाह नहीं करती मैं चाहूं तो राजा का सिर काट लाओं यह सुनकर सेथ का पुत्र हावेश में आकर बोला इतना ज़्यादा भीमान तुमने कहा है तो अब राजा का सिर लेकर ही यहां आना इससे पहले मुझे अपना मुहमत दिखाना मंत्री की पुत्री का भीमान आहत हुआ ठीक है ठीक है कहती हुई वह पैर पटकती गुस्से से लाल पिली होकर चली गई यह सुनकर राजा विक्रम भी मुस्कुराए और आगे चले राजा विक्रम थोड़ा आगे गए तभी एक घर में हो रही बादचीत उनके कानों में पड़ी मा कह रही थी बेटा अब तुम बड़े हो गए हूँ अब तुम्हें अपने पिता का बदला लेना चाहिए बेटा बोला किस बात का बदला मा मा ने कहा तुम्हारे पिता ने राज महल में चोरी की थी इसके लिए राजा विक्रम ने उन्हें सूली पर चढ़ा दिया था अब तुम जवान हो गए हो तुम राजा विक्रम का सिर काट लाओ और अपने पिता की मौत का बदला लो बेटा तुरंत बोल उठा जब तक राजा विक्रम का सिर ना काट लू तब तक मैं अन्न जल ग्रहन नहीं करूँगा राजा विक्रम फिर मुस्कुराए और मन ही मन बोले क्या बात है आज दो-दो लोग मेरा सिर काटने के लिए उतावले हो रहे हैं राजा ने सोचा मेरा सिर काटने के लिए मंत्री पुत्री क्या योजना बना रही है जा कर देखूं तो सही यह सोचकर राजा अद्रिश रूप में मंत्री पुत्री के घर गए, तो मंत्री पुत्री पूजा की थाली तयार कर रही थी, वह पूजा की थाली लेकर चली, राजा विक्रम भी अद्रिश रूप में उसके पीछे पीछे चले, मंत्री की पुत्री शमसान के पीछे वाले जीर्ण मंदिर में गई, वहां एक अउध तो चींडियाय जानता था मंत्री की पुत्री अधूत के पैर चुकर बोली महराज मुझे राजा विक्रम का सीर काट कर लाना है इसके लिए मुझे कोई उपाय बताईए अधूत ने उसे बहुत समझाया कि ऐसा पाप नहीं करना चाहिए पर मंत्री की पुत्री कैसे माण जा अन्त में अधूत ने उसे एक जादूई गुटिका दिखा कर कहा एक सर्थ पर मैं है जादूई गुटिका तुम्हें दूँगा कल सवेरे ही मुझे यह गुटिका वापस मिल जानी चाहिए मंजूर है मंत्री की पुत्री बोली मंजूर है अधूत ने उसे वह जादूई गुटिका दी और कहा इस गुटिका को तुम मुह में रखोगी तो जहां चाहोगी वहाँ एक छड़ में ही पहुँच जाओगी रास्ते में तुम्हें कोई देख नहीं सकेगा बाकी का काम तुम्हें अप पैर शुकर बोला महराज मुझे राजा विक्रम का सिर काट कर ले आने का कोई उपाय बताईए अधूत ने चोर के बेटे को भी ऐसा पाप न करने के लिए बहुत समझाया पर उसके सिर पर पिता का बदला लेने का भूच सवार था इसलिए उसने भी अधूत की बात नहीं हुए चावल के दाने दिये और कहा ये दाने मुठी में रखोगे तो तुम्हें कोई देख नहीं सकेगा बाकी का काम तुम्हें अपनी बुद्धी से करना है इधर मंत्री की पुत्री गुटिका मुह में रख कर राजमहल के जहरोके के पास से गुजर रही थी तभी उसने जाकर आरे के नीचे कट जाऊंगा मंत्री की पुत्री ने यह सुना और उसके मन में कुछ विचार सूझा वह निर्भैदास के नजदीक गई आसपास एक नजर डाली फिर धीरे से बोली ताकि कोई सुन न ले हे युवक तुम्हें रानी से मिलना है ना तो मैं तुम्हें उपाय बताती हूँ यह सुनकर निर्भैदास बहुत प्रसन न हुआ मंत्री की पुत्री बोली पर एक सर्त है एक क्या यदि रानी मिलती है तो अनेक सर्ते मुझे मंजूर है जल्दी से उपाय बताओ निर्भैदास ने कहा मंत्री की पुत्री ने अपनी सर्त बताई लो य पर राजा का सिर उड़ा दो, बाद में आराम से रानी से मिलो, पर तुम्हें राजा का सिर मुझे देना होगा और यह गुटिका भी मुझे लोटानी होगी। जैसा सुन्दर मुख है रानी का, उसी समय चोर के पुत्र ने भी नंगी तलवार के साथ रानी के कमरे में प्रवेश किया, उसे लगा राजा विक्रम रानी के पास बैठे हैं और रानी का मुखडा निहा रहे हैं, पिता की मौत का बदला लेने का इस से अच्छा मौका फिर स सिर उड़ा दिया, कटा हुआ सिर कपड़े में लपेटा और उसे लेकर चोर पुत्र घर लोटाया, जह देखकर मा ने बेटे को सवासी दी, फिर चोर पुत्र ने जंगल में जाकर निर्भैदास का सिर जमीन में गार दिया, इधर निर्भैदास की चीक सुनते ही रानी अब रानी की चिंता की सीमा न रही, उसने तुरंत अपनी अंतरंग दासी को बुलाया, दासी ने परिस्थिती को देखकर तुरंत निर्णाय लिया, उसने बिना सिर वाले धड़ को एक बोरे में भर कर उसे नदी में फेकने के लिए अन्य दासियों को रवाना किया, अंध इसलिए ठेट नदी के किनारे तक जाने की दासियों की हिम्मत नहीं हुई, उन्होंने एक पेड के बड़े कोटर में वह बोरा छिपा दिया, और जल्दी जल्दी नगर की ओर लोड गई, राजा विक्रम अद्रिश होकर यह सारा खेल देख रह थे, राजा विक्रम जंगल राजमहल के जहरोखे के नीचे राह देखती खड़ी थी, पर निर्भैदास लोट कर नहीं आया, मंत्री की पुत्री को नराजा का सिर मिला नहीं जादवी गुठिका वापस मिली, मंत्री की पुत्री फिर समसान में लोटी, जीर्ण मंदिर में अउधूत के पास गई, रो अरे जादवी गुठिका के बीना, अब मैं रेवा के किनारे कैसे जा सकूंगा, अरे मेरी मृत्यू खराब हो गई, इधर मंत्री की पुत्री के पश्चात आप की सीमा न रही, उसने सोचा, अरे मेरे कारण और धूत की प्रतिग्या अधूरी रहेगी, मैं भी अब अन्न छोड़ दूँ और प्राण त्याग दूँ, इधर पती की मौत का बदला ले लेने के बाद, चोर पुत्र की मा को बहुत पस्तावा होने लगा, दीन दुखियों पर किये हुए राजा विक्रम के उपकार उसे याद आने लगे, उसे लगा लाखों लोगों के पालन हार को म मैंने इस तरह मरवा डाला, विलाप करती हुई वह बोली, क्या हो सकता है मेरे ऐसे पाप का प्राण त्याग दे तो फिर मुझे भी जी कर क्या करना है, बेटे ने भी अन्य जल छोड़ दिया, इधर निर्भैदास के माता-पिता की चिंता की सीमा न रही, हमारा जवान बेटा कहां खो गया होगा, जब तक बेटा न लोटाए, तब तक उन्होंने भी अन्य जल का त्याग कर दिया, नगर सेट की पुत्र को इन सारी बातु का पता चला, तब उसने सोचा, इन सब का कारण मैं ही हूँ, मेरे कारण ही, रानी, मंत्री पुत्री, चो करना है, उसने भी अन्य जल का त्याग किया, और मरने का संकल्प किया, यह सब देखकर राजा विक्रम बहुत दुखी हुए, पर बाद में उन्होंने सभी के वरत उपवास छुडवाने का निश्चय किया, सबसे पहले राजा विक्रम चोर पुत्र के घर गए, अपना पर का दिखा कर कहा, हम यह जादूई गुटिका अधूत को लोटा दें, जिससे वह छण भर में ही रेवा के किनारे पहुँच जाएगा, फिर राजा ने मंत्री पुत्री का उपवास छुडवाया, तभी राजा को पता चला की, राणी ने भी अन्य जल का त्याग कर दिया है और इसका कारण भी कोई नहीं जानता, राजा तुरंत राणी के पास पहुँचे, रोते रोते राणी ने सारी बात राजा से कही, फिर उसने कहा, मेरे पलंग पर कोई पराया पुरुष बैठा, उसका मुझे पाप लगा, इसलिए मैंने अन्य जल का त्याग किया है, राजा विक्रम अधूत के पास गए, उन्होंने अधूत को अपना परिचय देते हुए कहा, हे तपस्वी, अपने दुख का कारण बताईए, अधूत ने निहस्वास छोड़ते हुए कहा, कल मेरी बृत्यू होने वाली है, मैंने रेवा नदी के किनारे मरने की प्रतिग्य की हुई है, पर मेरे पास अब जादूई गुटिका नहीं है, इसके बीना मैं किस प्रकार रेवा के किनारे पहुचूंगा, राजा विक्रम ने अधूत को सारी बात बताई और उसे जादूई गुटिका दी, अधूत जादूई गुटिका पाकर बहुत खुशुआ, पर मैं उसे जीवित करूँगा, राजा विक्रम और अधूत जंगल में गए, पेड के कोटर से निर्भैदास का धड़ और जमीन में गाड़ा हुआ, उसका सिर बाहर निकाला, फिर धड़ पर सिर जमाया, और अधूत ने संजीवनी मंत्र से निर्भैदास को जीवित किया, अ नगर सेट के पुत्र का धूमधाम से विवाह करवा दिया, उजयनी नगरी में आनंद ही आनंद छा गया, कहानी समाप्त कर पुतली ने कहा, ऐसे बुद्धिमान थे राजा विक्रम और वह तुरन ताकास में उड़ गई, तो यह थी आज की कहानी जादूई गुटिका, आ अन्यवाद